नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों का बनेगा लेसन प्लान, 15 नवंबर तक की डेडलाइन तय। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों को अनिवार्य रूप से लेसन प्लान तैयार करना होगा। बिना लेसन प्लान के शिक्षक क्लास नहीं लेंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने 15 नवंबर तक का डेडलाइन तय किया है। 15 नवंबर के बाद स्कूलों के औचक निरीक्षण में लेसन प्लान नहीं मिला तो संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक समेत शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बता दें, पिछले दिनों शिक्षा सचिव के रवि कुमार द्वारा Ranchi के दो स्कूलों के औचक निरीक्षण में इस तरह की खामियां नजर आई थी। इसके बाद उन्होंने तत्काल Ranchi जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक समेत राज्य के सभी डीईओ, डीएससी को इस पर अमल करने का निर्देश दिया था। राज्य के सरकारी स्कूलों में बच्चों की कम हो रही उपस्थिति पर भी उन्होंने नाराजगी जताई है। उन्होंने स्पष्ट रूप से स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि जब सरकार स्कूलों में संसाधन उपलब्ध करा रही है तो बच्चों की उपस्थिति क्यों नहीं बढ़ रही, इसे जिला से लेकर स्कूल स्तर तक सुनिश्चित किया जाए। Jharkhand में 31 अक्टूबर तक मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। Jharkhand में इस हफ्ते बारिश के आसार नहीं है। मौसम शुष्क रहने की संभावना है और आसमान साफ रहेगा। छठ महापर्व 30 व 31 अक्टूबर को है। मौसम विभाग के अनुसार 30 और 31 अक्टूबर को भी आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। इस सप्ताह सुबह में कोहरा या धुंध रहेगा, लेकिन बाद में आसमान साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। बता दें, Jharkhand में दिवाली की खुशियां मनाने के बाद लोग महापर्व छठ की तैयारी में जुट गए हैं। इसी हफ्ते 30 व 31 अक्टूबर को नेम निष्ठा और लोक आस्था का महापर्व छठ है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 30 व 31 अक्टूबर को आसमान साफ रहेगा। Jharkhand में भैया दूज और चित्रगुप्त पूजा को लेकर 27 को छुट्टी घोषित। Jharkhand सरकार ने भैया दूज और चित्रगुप्त पूजा को लेकर अपने पहले की छुट्टी में संशोधन किया है। अब 27 अक्टूबर गुरुवार को छुट्टी घोषित की गई है। इससे पहले राज्य सरकार ने 26 अक्टूबर को छुट्टी घोषित की थी, लेकिन विभिन्न माध्यमों से इन दोनों पूजा की तारीख की जानकारी मिलने के बाद राज्य सरकार ने 27 अक्टूबर को सरकारी घोषित की है। इस संबंध में कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। इस अधिसूचना के तहत बताया गया है कि राज्य सरकार ने पहले भैया दूज और चित्रगुप्त पूजा को लेकर 26 अक्टूबर को कार्यपालक अवकाश घोषित किया था, लेकिन इसमें सुधार करते हुए राज्य सरकार ने 27 अक्टूबर को भैया दूज और चित्रगुप्त पूजा की छुट्टी कर दी है।
Jharkhand में आदिवासियों के खिलाफ अपराध के मामले में आई कमी। Jharkhand में अनुसूचित जनजातियों के खिलाफ अपराध के मामलों में कमी आई है। पिछले तीन साल के आंकड़ों पर गौर करेंगे तो वर्ष 2020 की तुलना में 2021 में इस मामले में बड़ी गिरावट दर्ज की गई। प्रदेश में आदिवासियों की आबादी करीब छियासी लाख पचास हजार के आसपास है। राज्य में आदिवासियों पर हमले या उनके खिलाफ अपराध की दर दो पॉइंट नौ फीसदी है। वहीं चार्जशीट की दर तिरसठ पॉइंट सात फीसदी है। अनुसूचित जनजाति के लोगों पर होने वाले हमलों के मामले में भले ही Jharkhand की स्थिति अच्छी हो, लेकिन पुलिस की कार्रवाई कई राज्यों की तुलना में ढीली है। बता दें, Jharkhand में आदिवासियों के खिलाफ जो अपराध होते हैं उसमें चार्जशीट की दर सिर्फ तिरसठ पॉइंट सात फीसदी है। वहीं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, गुजरात और बिहार जैसे राज्यों में यह क्रमशः निन्यानवे फीसदी, नब्बे फीसदी, अंठानवे फीसदी, नवासी फीसदी और छियानवे फीसदी है। भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस, उनतीस इंजीनियरों और ठेकेदारों पर होगी प्राथमिकी। भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पर अमल करते हुए Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रहे हैं। इसी कड़ी में भ्रष्टाचार में लिप्त और आरोपी उनतीस लोक सेवकों एवं अन्य के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर अनुसंधान करने की अनुमति एसीबी Ranchi को दी है। कार्रवाई को लेकर एसीबी के प्रस्ताव को cm Hemant ने मंजूरी दी है। यह पूरा मामला पेयजल एवं स्वच्छता विभाग से जुड़ा है। इसमें कई कनीय अभियंता, सहायक अभियंता, कार्यपालक अभियंता और ठेकेदारों के खिलाफ अनियमितता के आरोप को लेकर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो द्वारा प्राथमिकी दर्ज कर अनुसंधान किया जाना है। छठ महापर्व 28 अक्टूबर से छठ घाटों की सफाई शुरू। लोक आस्था का चार दिवसीय महापर्व छठ 28 अक्टूबर को नहाय खाय के साथ शुरू होगा। वहीं 29 अक्टूबर को खरना है। डूबते सूरज को 30 अक्टूबर को व उगते सूरज को 31 अक्टूबर को अर्घ्य दिया जाएगा। इसके साथ ही सूर्योपासना का पर्व संपन्न हो जाएगा। इसे लेकर बोकारो चास में छठ घाटों की साफ सफाई शुरू हो गई है। बता दें, घाट पर उगे घास को काटने, मकड़ी का जाला हटाने व वहां फूल पौधे लगाने के दौरान छठ घाटों पर गीत गूंज रहे हैं। Jharkhand के तस्कर तेल टैंकर में ले जा रहे थे तेईस पशु, दो की मौत। Jharkhand की पूर्वी सिंहभूम पुलिस को मंगलवार को बड़ी कामयाबी मिली है। छापेमारी अभियान के क्रम में पुलिस ने मॉडिफाइड तेल टैंकर में ठूस ठूस कर ले जा रहे तेईस पशुओं को बरामद किया है। इनमें से दो की मौत हो गई है। बता दें, तेल टैंकर चालक शेख मिराज को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। चालक ने पूछताछ के दौरान सुजीत मोहंती उर्फ बड़ा बाबू, अक्षय पैरिका तथा टैंकर मालिक का नाम बताया है। इन सभी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। बता दें, Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के बहरागोड़ा पुलिस ने वरीय अधिकारी की सूचना पर जामसोला के समीप एनएच उनचास पर पशु तस्करी की रोकथाम को लेकर थाना प्रभारी संतन कुमार तिवारी के नेतृत्व में छापेमारी अभियान चलाया।
अमित शाह का निर्देश, हेमंत सोरेन को पाँच लाख तक देना होगा मुआवजा। नक्सल हिंसा में मृत आम नागरिक के आश्रितों को केंद्र से मिलने वाले अनुदान को लेकर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने संशोधित गाइडलाइन जारी कर दिया है। जारी आदेश की कॉपी सभी राज्यों को भेजी गई है और उसी गाइडलाइन के अनुसार अनुदान देने को कहा है। संशोधित गाइडलाइन 1 अप्रैल 2022 से ही प्रभावी किया गया। हालाँकि Jharkhand में इस गाइडलाइन को लागू करने में थोड़ी पेच है, जिसे सुलझाने के लिए पूरा मामला सरकार के स्तर पर विचाराधीन है। बता दें, नई संशोधित गाइडलाइन में नक्सल हिंसा, आतंकी हिंसा, सांप्रदायिक हिंसा, क्रॉस बॉर्डर फायरिंग व लैंड माइंस, आईईडी ब्लास्ट आदि में मृत आम नागरिक के आश्रितों को 1 अप्रैल 2008 से तीन लाख रुपए का मुआवजा देने का प्राविधान किया गया था, जिसे 24 अगस्त 2016 के बाद से 5 लाख रुपए मुआवजा में देने का प्राविधान किया गया है। उपरोक्त राशि का 70 प्रतिशत हिस्सा राज्य सरकार को तुरंत भुगतान करना है। Jharkhand में घर घर जाकर बच्चों को स्कूल लाएँगे शिक्षक। सरकारी स्कूल के शिक्षक जो बच्चे नियमित रूप से स्कूल नहीं आ रहे हैं, उनके घर घर जाकर स्कूल लाएँगे। शिक्षक उनके अभिभावकों से बात करेंगे और बच्चों के स्कूल नहीं भेजने का कारण पूछेंगे। शिक्षा की महत्ता के बारे में भी बताएँगे और बच्चे नियमित स्कूल आए यह सुनिश्चित कराएँगे। इस काम में स्कूल प्रबंधन समिति, सरस्वती वाहिनी से लेकर स्कूल के बाल सांसद को ही जोड़ा जाएगा। इसके अलावा स्थानीय जनप्रतिनिधियों और प्रबुद्ध लोगों से भी सहयोग लिया जाएगा। बता दें, सरकारी स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति, लेसन प्लान व्यवस्था, स्कूल ड्रेस, स्कूल किट समेत अन्य संसाधन जो स्कूलों में देना है, उसे सुनिश्चित कराने के लिए एसओपी जारी करेगा। राज्य स्तरीय कला उत्सव Ranchi में 9 और 10 नवंबर को। शिक्षा विभाग द्वारा राज्य स्तरीय कला उत्सव का आयोजन Ranchi के स्कूलों में 9 व 10 नवंबर को होगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी कमला सिंह ने सभी स्कूलों को तैयारी के निर्देश दिए हैं। स्कूलों को अपने स्तर पर प्रतियोगिता कराकर 4 नवंबर तक जिला स्तर पर भाग लेने वाले प्रतिभागियों की सूची तैयार कर लेनी है। इसके आधार पर जिला स्तर पर आयोजन होगा। बता दें, डीईओ ने पत्र में कहा है कि सूची के लिए स्कूलों को फॉर्मेट उपलब्ध करा दिया गया है। Jharkhand के सरकारी शिक्षक 4 और 5 नवंबर को काला बिला लगाकर करेंगे काम। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के आह्वान पर प्रदेश के प्राथमिक व मध्य विद्यालय के शिक्षक 4 और 5 नवंबर को काला बिला लगाकर काम करेंगे। संघ के प्रदेशाध्यक्ष विजेंद्र चौबे, महासचिव राममूर्ति ठाकुर व मुख्य प्रवक्ता नसीम अहमद ने कहा है कि शिक्षकों की मांगों से सीएम, शिक्षा मंत्री, मुख्य सचिव, वित्त सचिव व शिक्षा सचिव आदि को अवगत करा दिया गया है। मांगे पूरी नहीं होने पर 4 और 5 नवंबर को प्रदेश के शिक्षक काला बिला लगाकर काम करेंगे। इस पर भी ध्यान नहीं दिया गया तो 19 को सीएम आवास का घेराव होगा। इस पर सुनवाई न हुई तो 17 दिसंबर से अनिश्चितकालीन अनशन शुरू किया जाएगा।
हाथियों के झुंड ने 10 एकड़ में लगी धान की फसल रौंदी। अनगड़ा प्रखंड के माइलडीह गांव में 20 हाथियों के झुंड ने रविवार की रात जमकर उत्पात मचाया। बता दें, हाथियों ने 14 किसानों के 10 एकड़ खेत में लगी धान की फसल खाने के साथ रौंद डाला। इसके बाद हाथियों का झुंड जंगल की ओर चला गया। ग्रामीणों ने बताया कि हाथियों का झुंड बगल के जंगल में डेरा जमाए हुए हैं। जानकारी मिलने पर सोमवार को बदरी के ग्राम प्रधान बालेश्वर बेदिया गांव जाकर प्रभावित किसानों से मिलकर नुकसान का जायजा लिया। उन्होंने वन विभाग से मुआवजा और हाथी भगाने के लिए सामग्री मांगी है। जसीडीह जंक्शन का नाम बाबा बैद्यनाथ जंक्शन करने की मांग। बीजेपी विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जसीडीह जंक्शन का नाम बाबा बैद्यनाथ जंक्शन के नाम से नामांकन करने की अनुशंसा करने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लिखे पत्र में बाबूलाल मरांडी ने सर्वप्रथम दीपावली के हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि बाबा बैद्यनाथ धाम प्रतिवर्ष लाखों की संख्या में श्रद्धालु द्वादश ज्योतिर्लिंग का दर्शन पूजा करने आते हैं। पूरे भारत वर्ष ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लाखों श्रद्धालु बाबा बैद्यनाथ की पूजा अर्चना करने आते हैं। ऐसे में बाबा बैद्यनाथ की पहचान आध्यात्मिक एवं धार्मिक दृष्टिकोण से पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, जहां पूरी आस्था एवं विश्वास के साथ भक्तजन दर्शन पूजा करने आते हैं। niti aayog ki baithak में सुखाड़ पर चर्चा की उम्मीद। नीति आयोग की टीम मंगलवार शाम दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand पहुंच गई है। बता दें, यह टीम Jharkhand के तमाम समस्याओं को लेकर राज्य के आला अधिकारियों के संग बैठक करेगी। इसमें राज्य सरकार के अधिकारी टीम को सूखे से निपटने के लिए स्पेशल पैकेज समेत अपने अन्य मुद्दों से सहमत करने की कोशिश करेंगे, ताकि राज्य को समस्याओं के निदान के लिए अधिक राशि और संसाधन मिल सके। पिछली बैठक में जिन मुद्दों पर चर्चा हुई थी, उनमें से कई पर इस बैठक में फैसला होने की उम्मीद है। जनगणना में सरना धर्म कोड की मांग तेज। भारत की जनगणना के फॉर्म में आदिवासी धर्मावलंबियों के लिए सरना धर्म कोड की मांग एक बार फिर से तेज हो रही है। इस मुद्दे पर आंदोलित आदिवासी सेंगेल अभियान नामक संगठन ने आगामी 30 नवंबर को Jharkhand समेत बिहार, बंगाल, उड़ीसा और असम में रेलवे ट्रैक जाम करने की चेतावनी दी है। संगठन ने इसे लेकर प्रधानमंत्री से मुलाकात का भी समय मांगा था। इस पर विचार पीएमओ ने आदिवासी सेंगेल के प्रमुख पूर्व सांसद सालखन मुर्मू को सूचित किया है कि वे इस मुद्दे पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करें। माना जा रहा है कि गृह मंत्री से मुलाकात के बाद आदिवासियों की इस बहुप्रतीक्षित मांग पर सहमति का रास्ता निकल सकता है।
बाबा बैद्यनाथ के दर्शन के लिए Ranchi से डायरेक्ट फ्लाइट। बाबा बैद्यनाथ के दर्शन करने के लिए देवघर जाना हो या टूर पर गोवा जाना हो, अब डायरेक्ट फ्लाइट मिलेगी। बता दें, Jharkhand की राजधानी Ranchi से अब आप सीधे देवघर और गोवा के लिए उड़ान भर पाएंगे। Director general of civil aviation ने Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से देवघर और गोवा के लिए डायरेक्ट फ्लाइट चलाने की मंजूरी दे दी है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रबंधन ने फ्लाइट का जो विंटर शेड्यूल जारी किया है, उसके मुताबिक कई नए शहरों के लिए भी विमान सेवा शुरू हो रही है। Ranchi में 120 बच्चों का नेत्र प्रत्यारोपण। Jharkhand की बेबी शिवांश जब पैदा हुई तो ईश्वर ने उसके साथ क्रूर मजाक किया। बता दें, उनकी दोनों आंखें छीन ली। वह मां का चेहरा नहीं देख सकती थी, उसके लिए दुनिया देखना संभव नहीं था। मां के दिल पर क्या गुजर रही थी यह सिर्फ वही महसूस कर सकती है। बता दें, छः महीने तक शिवांश की ज़िंदगी यूं ही अंधेरे में रही, लेकिन छः माह बाद उसकी ज़िंदगी बदल गई है। अब वह उसके पास आंखें हैं, वह दुनिया देख सकती है। डॉक्टर विभूति कश्यप कहते हैं कि कश्यप मेमोरियल आई बैंक में शिवांश का नेत्र प्रत्यारोपण किया गया था। अब नन्ही बच्ची की ज़िंदगी बदल गई है। बता दें, पिछले एक वर्ष में यहाँ 120 से ज़्यादा नेत्रदान हुए हैं। यह संभव हुआ है इस दुनिया से जाने वाले लोगों के परिवार के कारण। कुर्मी के एसटी का दर्जा देने की मांग का विरोध तेज। कुर्मी महतो द्वारा एसटी का दर्जा देने की मांग के विरोध में चाईबासा में मंगलवार को आदिवासी समुदाय के लोग एकजुट हुए और शांति का प्रदर्शन करते हुए जन आक्रोश रैली निकाली। हो समुदाय के लोगों ने बाइक पर सवार होकर चाईबासा शहर के मुख्य सड़कों से होते हुए रैली निकाली और मुख्यमंत्री, मंत्री और विधायकों का पुतला दहन किया। बता दें, आक्रोश रैली टाटा कॉलेज मैदान से शुरू होकर तांबो चौक, बस स्टैंड, सुपल सई साई चौक होते हुए पोस्ट ऑफिस चौक तक पहुंची और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, मंत्री चंपई सोरेन, विधायक दशरथ गगई, विधायक निरल पूर्ति, पूर्व विधायक शशि भूषण का पुतला दहन किया गया। 26 अक्टूबर को जमशेदपुर में जुस्को श्रमिक यूनियन का चुनाव। पूर्वी सिंहभूम के जमशेदपुर स्थित जुस्को श्रमिक यूनियन का चुनाव 26 अक्टूबर को होगा। यूनियन की नई कार्यकारिणी के लिए बुधवार की सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक कंपनी के टाउन ऑफिस प्रांगण में मतदान होगा। वहीं मतदान के बाद शाम पाँच बजे से वहीं पर मतगणना की प्रक्रिया शुरू होगी। यूनियन के तीन कमेटी मेंबर पद पर पहले ही सीवरेज एंड पंपिंग स्टेज से सूरज कुमार सिन्हा, अकाउंटेंट से शैलेश कुमार और हॉर्टिकल्चर एंड परचेज से सुनील चौबे निर्विरोध चुने गए हैं।
दिवाली मनाने घर आए अपहृतों को पलामू पुलिस ने दबोचा। Jharkhand के पलामू जिले के मनातू थाना की पुलिस ने पाँच माह से फरार दो अपहर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया है। एक की गिरफ्तारी तरहसी इलाके से जबकि दूसरे की गिरफ्तारी मनातू थाना क्षेत्र से हुई है। आरोपी दिवाली मनाने घर आया था, उसकी भनक पुलिस को लग गई थी। टीम का गठन कर इन्हें गिरफ्तार किया गया है। बता दें दोनों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। अन्य आरोपी गौतम, मिथिलेश एवं मनोज की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। आपको बता दें कि दोनों अपराधियों ने तीन अन्य साथियों के साथ मिलकर मनातू थाना क्षेत्र के गौरवा से व्यवसायी करीमन साव उर्फ योगेंद्र साहू का अपहरण कर लिया था। पलामू में आठ साल बाद परामर्शदात्री समिति की बैठक। पलामू के मेदिनीनगर शहर में लीज नवीकरण व्यावसायिक मुख्य मार्ग के लिए ग्यारह लाख तीस हजार दर तय की गई है। यह निर्णय पलामू उपायुक्त ए दोर्डे की अध्यक्षता में परामर्शदात्री समिति की बैठक में लिया गया। बता दें वर्ष 2014 के बाद परामर्शदात्री की बैठक हुई है। व्यावसायिक मुख्य मार्ग के एक डिसमिल लीज नवीकरण के लिए ग्यारह लाख तीस हजार दो सौ साठ लगेगा, जबकि इसके पूर्व छः लाख तीस हजार प्रति डिसमिल दर तय थी। वर्ष 2014 से पिछले आठ वर्षों में नए व्यावसायिक लीज नवीकरण के लिए पाँच लाख से अधिक की बढ़ोतरी हो गई है। बेहतर कृषि और फसलों की अच्छी पैदा के संकेत है वंदना पर्व। गिरिडीह के बगोदर सहित आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में सोहराई सह वंदना पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। खासकर आदिवासी बहुल ग्रामीण क्षेत्र में कार्तिक मास में मनाए जाने वाला सोहराई पर्व में मुख्यतः पशुधन की पूजा की जाती है। इस दौरान बेहतर कृषि और फसलों के अच्छे पैदावार की कामना भी की जाती है। dumka पाकुड़ मुख्य मार्ग में वाहन पलटने से एक दर्जन कलाकार घायल। dumka पाकुड़ मुख्य सड़क के रांगा मिशन फुटबॉल मैदान के समीप 709 वाहन के पलट जाने से करीब एक दर्जन कलाकार घायल हो गए, जिसमें कुछ लोग गंभीर रूप से घायल हैं। वहीं लोगों की मदद से सभी घायलों को इलाज के लिए ऑटो से पाकुड़ स्थित आमड़ापाड़ा सीएचसी में भर्ती कराया गया, जहां घायलों का प्राथमिक उपचार होने के बाद गंभीर रूप से दो घायलों को बेहतर इलाज के लिए पाकुड़ सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया है। चार घंटे बंद रहा मां छिन्नमस्तिके मंदिर। Jharkhand के रामगढ़ जिले के रजरप्पा मंदिर में मंगलवार को सूर्य ग्रहण को लेकर मां छिन्नमस्तिके देवी का मुख्य मंदिर का कपाट बंद कर दिया गया। इस कारण यहां लगभग चार घंटे तीन मिनट मां छिन्नमस्तिके देवी की पूजा अर्चना बंद रही। बता दें ग्रहण काल में सभी दुकानें भी बंद रही। पूरे मंदिर प्रक्षेत्र में सन्नाटा पसरा रहा। ग्रहण की समाप्ति के बाद संध्या छः बजकर पैंतीस मिनट पर मां छिन्नमस्तिके देवी को पंचगव्य से स्नान कराया गया और विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद मंदिर का कपाट खोल दिया गया।
सोहराई पर्व पर गांवों में जागरण की परंपरा। Jharkhand के हर पर्व त्योहार में गीत संगीत का समावेश है। ढोल, मांदर, नगाड़ा की थाप पर लोग नाचते और गाते हैं। बता दें, दीपावली के बाद सोहराई पर्व मनाया जाता है। यह पर्व मवेशियों और उसकी रक्षा करने वालों को समर्पित है। Jharkhand की अलग अलग जनजातियां अलग अलग नाम से इस पर्व को मनाती है। संथाली सोहराई मनाते हैं तो कुर्मी समुदाय के लोग बंदना पर्व मनाते हैं। नाम भले अलग अलग हो, लेकिन पर्व के रीति रिवाज लगभग एक जैसे ही हैं। बता दें, सोहराई और बंदना दोनों ही पर्व में जागरण होता है। दीपावली के बाद सोहराई पर्व बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। टोली बनाकर ग्रामीण निकलते हैं, मांदर और ढोल की थाप पर सोहराई गीत गाते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.